इस लेक्चर के अंदर आपको एक छोटी सी मैं झलक दिखाता हूँ कि पॉलिनोमियल को हम किस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं इन python. और मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ डायरेक्टली हमारी गिटहब की रेपोजिटरी के अंदर। ये 10 नंबर जो हमारे पास नोटबुक है जिसमें लीनियर रिग्रेशन और सिंपल लीनियर रिग्रेशन के बारे में हमने काम ऑलरेडी किया हुआ है, ठीक है। ये 10 नंबर नोटबुक है। मैं इसी के नीचे आपको polynomial Regression का भी बता सकता हूँ, या अगर हम सेपरेट बना लें तो वो भी अच्छा हो जाएगा। अ, बल्कि लीनियर रिग्रेशन यानी कि इसी के अंदर लीनियर, लीनियर रिग्रेशन के अंदर ही मैं आपको polynomial Regression का बता देता हूँ। या इसको दस ए कर लें, टेन ए कर लेते हैं, ten A polynomial regression dot I P Y N B. यहाँ पे polynomial Regression की हम एग्जांपल देखते हैं और polynomial Regression को ड्रॉ करके देखते हैं किस तरीके से हमारे पास polynomial Regression जो है python के अंदर ड्रॉ हो सकती है। Polynomial Regression, polynomial regression, और यहाँ पे हम देखते हैं polynomial regression is, polynomial regression is, ये मैंने सारी चीज़ें वही की वही कॉपी कर ली just to give an idea कि हमारे पास जो लीनियर रिग्रेशन होती है वो किस तरीके से काम करती है, पॉलिनोमियल किस तरीके से करती है, और यहाँ पे मैंने इसको लिख दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे आ, अपनी जो पूरे के पूरा कोड है मैं यहाँ पे उठा के लाता हूँ और उस पर हम काम करते हैं कि ये किस तरीके से हमारे पास polynomial Regression को ड्रॉ करेगा। Let's see, यहाँ पे हम सबसे पहले कोड को मैं ले आता हूँ डायरेक्टली। आपको सिर्फ एक मैं हिंट दे रहा हूँ कि किस तरीके से आपका प्लॉट काम करेगा, ठीक है। मैंने नमपाई को लिया, मैटप्लॉटलिब को लिया, पॉलिनोमियल फीचर्स एस के लर्न से ले आया, लीनियर रिग्रेशन मैंने ले लिया। तो हमने क्या करना है, ड्रॉ लीनियर रिग्रेशन ही करनी है but using polynomial features. Basically ये मेन चीज़ है। हमने डमी डेटा क्रिएट किया नमपाई को यूज करते हुए, फिर हमने रीशेप कर लिया डेटा को एक्स और वाई के अंदर using model, for the model X and Y के अंदर, ठीक है। फिर हमने क्या किया, पॉलिनोमियल डिग्री यहाँ पे बता दी, degree of the polynomial 2 है, पॉलिनोमियल फीचर्स के अंदर हमने डिग्री बता दी, ठीक है। सो ये मेन चीज़ है जिसकी वजह से हमने पॉलिनोमियल्स को यहाँ पे लेके आए। पॉलिनोमियल की सिर्फ डिग्री हमने बताई है, X poly is equal to poly features dot fit transform X. तो हमने क्या किया, एक्स को सभी को पॉलिनोमियल फीचर्स के अंदर ट्रांसफॉर्म कर दिया। सो यहाँ पे हमने पॉलिनोमियल ट्रांसफॉर्मेशन की दूसरे स्टेप में, जो हमारे पास एक एक्स्ट्रा स्टेप है लीनियर रिग्रेशन से, तो यहाँ पे हमने लीनियर रिग्रेशन मॉडल लिया और हमने एक्स के पोली को ड्रॉ करना है वाई पे, यानी कि पॉलिनोमियल, यानी कि एक्स के मॉडल को हमने पॉलिनोमियल के अंदर पहले कन्वर्ट किया, फिर हम वाई के साथ उसको ट्रेन कर रहे हैं, सही है। सिर्फ एक्स के अंदर फर्क है, और ये फर्क किस वजह से है, let me show you कि इसका मेन फर्क जो है बेसिकली वो एक खास वजह से है, which we can see. Uh, let me show you here. मैं अपनी स्क्रीन पे आपको ले आता हूँ, स्लाइड्स को दिखाता हूँ। यहाँ पे फुल स्क्रीन करते हैं इसे, and I will show you here.
अगर आप यहाँ पे चेक करें तो इक्वेशन को गौर से देखें, y is equal to beta naught plus beta one x, यानी कि x और y, x और y को ड्रॉ करते हैं तो हमारे पास बी वन और बी जीरो आ जाता है। सिंपल, ऐसे ही है लीनियर रिग्रेशन के अंदर। Polynomial regression लीनियर रिग्रेशन ही है, लेकिन इन दोनों चीजों के अलावा beta naught plus beta one x के अलावा हमारे पास पॉलिनोमियल की डिग्री का भी हमने एक फीचर बनाना है। तो बेसिकली हमने एक्स पोली जो बनाया है ना साइकिट लर्न से, वो ये वाला फीचर बनाया है, beta two x one square. क्योंकि हमारे पास एक ही फीचर है तो इस वजह से हम एक ही को यूज करेंगे। And this is how we develop that. अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि ये जो एक्स पोली हमने बनाया है multi linear regression, uh, sorry polynomial regression के लिए ही इसको ड्रॉ किया है, डिग्री टू दे दी है और एक्स को हमने ट्रांसफॉर्म कर दिया, ठीक है। बाय द वे यहाँ पे एक्स स्मॉल यूज किया, आप बड़ा यूज करेंगे, but it's totally up to you कि आप किस तरीके से उसे लेके आते हैं। That's why I am, I am using this in a way कि हमारे पास एक्स और वाई यहाँ पे आ गए। खैर, this is how you can actually develop a model, और मॉडल को यहाँ पे एक्स पोली पे फिर प्रिडिक्ट करवाएंगे and then you can use like this, और आपके पास कुछ इस तरीके से ये चीज़ ड्रॉ हो जाएगी। आई एम होपफुल कि ये एरर देगी because I know this name operator is not defined and, uh, I have to see कि ये किस तरीके से हमारे पास एरर को रिजॉल्व करता है। मैं यहाँ से एक्सेप्ट कर लेता हूँ। लेट्स सी कि इसको ड्रॉ करने से कोई मसला तो नहीं हो रहा। ये देखें जी, हमने टू डिग्री पॉलिनोमियल ड्रॉ कर दिया। अब आपको याद आ रहा होगा कि जो मैंने आपको एक डायग्राम दिखाई थी जिसमें nth डिग्री पॉलिनोमियल का भी हमने जिक्र किया था, टू डिग्री का भी किया था। This is how you can fit a line, और इस डेटा पे टू डिग्री का पॉलिनोमियल ही फिट बैठना था, ठीक है। यानी कि x का हमने टू डिग्री का पॉलिनोमियल क्रिएट किया और y के साथ प्लॉट किया, देन यू कैन सी कि हमारे पास Polynomial Regression इस तरीके से आ गए। तो ये हमारी जनरलाइज मॉडल है और ये हमारे पास इस तरीके से प्लॉट होगा। अब आप गौर कीजिएगा, मैं यहाँ पे डिग्री को टू की बजाय वन करता हूँ और वन करने से मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। लेट्स सी, मैं इसे रन करता हूँ। ये देखें जी, ये हमारे पास सिंपल पॉलिनोमियल फंक्शन आ गया जो एक ही लाइन है, ये बिल्कुल सेट बैठी है, इससे सारे पॉइंट भी खुश हैं, but it doesn't make any sense. क्यों? क्योंकि हमारे पास एक ऐसी कर्व होनी चाहिए जिससे इन डेटा सेट्स के दरमियान से लाइन गुजरे, तो हम इसी वजह से डिग्री को टू रखते हैं। यहाँ पे जब मैं टू रखूंगा मेरा मॉडल जो है वो ट्रेन होके मुझे इस तरीके से डेटा दिखा देगा, ठीक है। डिग्री टू रखने से ये हो गया। अगर मैं डिग्री थ्री रखूँ तो क्या होगा, I will run like this. तो ये मेरे पास डिग्री थ्री मैंने रखी, फिर भी यही सीन है, एंड डिग्री फोर करते हैं तो भी हमारे पास ये है। रीज़न क्या है? क्योंकि डेटा हमारे पास उस तरह कर्व्स में जा ही नहीं रहा, डेटा का पैटर्न फॉलो होगा। अगर डेटा के पैटर्न के अंदर डिग्री फोर हम यूज़ कर पाते हैं तो ही हम इसे यूज़ करेंगे, ठीक है। And this is how you can work.
और ये इस तरीके से आप Polynomial Regression जो है उसे python के अंदर भी परफॉर्म कर सकते हैं। ये मैंने आपको असाइनमेंट देनी थी बट आई थॉट कि आपको समझा दूं कि किस तरीके से ये पॉलिनोमियल जो है वो डेटा के अंदर फिट बैठता है। अब ये जो मॉडल ट्रेन हुआ है, आप कोई भी एक्स की वैल्यू देंगे ना, पॉलिनोमियल पैटर्न की वजह से आपके पास वाई की आ जाएगी, ठीक है। और ये चीज़ जब बार बार इस तरीके से आए तो इसको साइक्लिक, अ, टाइम सीरीज़ के अंदर साइक्लिक, अ, प्रेजेंटेशन, अ, साइक्लिक, अ, क्या बोलते हैं, सॉरी सीजन्स बोलते हैं, सॉरी नॉट साइक्लिक, इसको हम सीजन्स बोलते हैं कि आपके एक डेटा में बार बार कर्व्स ऊपर भी जा रही है नीचे भी आ रही है, और अगर एक पैटर्न बार बार रिपीट हो रहा है तो उसको साइक्लिक, अ, डेटा भी बोलते हैं और उनको सीजन्स बोला जाता है स्पेशली, ठीक है। तो टाइम सीरीज डेटा के अंदर पॉलिनोमियल का हम यूज़ भी देखने वाले हैं, and then we will understand कि ये किस तरीके से काम करता है। यहाँ तक अगर आपको समझ आ गई है तो दैट्स गुड। बिल्कुल डेटा पॉइंट की शेप से, स्कैटर प्लॉट से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सा पॉलिनोमियल आपने यूज़ करना है। दैट्स वेरी सिंपल। और ज़ाहिर बात है ये उसी को समझ आएगी जिसने कुछ काम किया होगा पॉलिनोमियल के ऊपर, otherwise it, it, it would be hard for you guys, ठीक है। सो अब यहाँ पे मैं कोशिश करता हूँ कि आपको पॉलिनोमियल डिग्री 4 का भी बना के दिखाऊँ कि किस तरीके से वो काम करता है, बट अगर ये हमारे पास, let's see just a minute, यहाँ पे हम देखते हैं कि जनाब पॉलिनोमियल डिग्री 4 का हमारे पास किस तरीके से प्लॉट बनता है। No, it's not showing polynomial degree 4। खैर हम डिग्री 2 तक अभी रहते हैं, फिर इंशाल्लाह आने वाले दिनों के अंदर हम इसको और भी एक्सप्लोर करेंगे। यहाँ पे ये नोटबुक मैं अभी आपको अपडेट कर देता हूँ, और ये पॉलिनोमियल जो है, Polynomial Regression, यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी कि आप एक ऐसे ट्रेंड को फॉलो करके रिग्रेशन लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं which shows you curvy nature and non linear relationship. ठीक हो गया जी। अब हम चलते हैं अपने अगले लेक्चर की तरफ।